June के महीने में mithun rashi Ke Liye ये June का महीना कैसा रहने वाला है, क्या क्या इसमें अच्छाइयाँ हैं, क्या क्या बुराइयां हैं, किन किन चीज़ों का सामना हमें करना पड़ सकता है और क्या सावधानियां हम बरतें। तो सबसे पहली बात यह है कि आपके चतुर्ग्रही योग द्वादश स्थान के अंदर स्थित है, जिसके अंदर सूर्य, बुध, बृहस्पति और शुक्र ये आपके द्वादश स्थान के अंदर विद्यमान है। तो राजयोग, लेकिन विपरीत राजयोग बन रहा है। आपका कोई विदेश का अगर कोई काम अटका हुआ है, विदेश जाने की अगर आपकी जो है कोई संभावना है या आपने वहाँ पर अप्लाई कर रखा है तो तैयार हो जाइए, ये जो है समय आपके विदेश जाने का हो सकता है। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखें, कहीं भी किसी व्यापार में नया व्यापार करें तो सोच समझ करके करना। इसमें कुछ दुविधा, कुछ संकट, कुछ परेशानी, कुछ नुकसान ये इस प्रकार का आपको देखने को मिल सकता है। राहु आपके दसम स्थान में है और दशमेश भी आपका बारहवें स्थान में गया, तो ध्यान रखिएगा अगर आप कोई नौकरी पेशा है तो नौकरी में कहीं ना कहीं कोई ना कोई उतार चढ़ाव आपको देखने को मिल सकता है। उसके प्रति आपको सावधानी बरतनी पड़ेगी कि अपने द्वारा कोई ऐसी हरकत या ऐसा काम या ऐसी वाणी हम ना बोल दें जिससे कि हमारी नौकरी को कोई खतरा हो जाए। प्रॉपर्टी का भी कोई विवाद हो सकता है, लेकिन शत्रु समाप्त होंगे। अगर कोई कोर्ट केस है तो उसके अंदर विजय आपको प्राप्त होगी। शनि आपके दस नवम स्थान के अंदर हैं और ये आपके भाग्य की वृद्धि करेंगे, दूर दूर की यात्राएं करवाएंगे और वो सारी की सारी यात्राएं आपकी सफल होंगी। इसके साथ भाइयों से और मित्रों से कुछ विवाद हो सकता है, लेकिन शत्रु समाप्त होंगे। कोई रोग है तो वो समाप्त होगा, कोई ऋण है तो वो कम होंगे, यानी उनके अंदर आपको इजाफा होगा, लाभ होगा, फायदा होगा। अब जो महीने की तारीखें हैं, किन तारीखों में आपको क्या जो है करना चाहिए और क्या क्या लाभ आपको हो सकते हैं, तो सबसे पहली बात यह है कि 1 और 2 तारीख ये आपके लिए जो है लाभदायी है। 1, 2 और 3, 4 तारीख ये क्रमशः 4 दिन आपके लिए राजयोग के लिए, सरकारी नौकरी के लिए, व्यापार के लिए, पिता से आशीर्वाद के लिए और अकस्मात लाभ के लिए आपके लिए बहुत ही बढ़िया गुजरेंगे। लेकिन एक बात का ध्यान रहे, 5 और 6 तारीख इसके अंदर आपको किसी प्रकार का रिस्क नहीं लेना है, कहीं किसी को देन लेन आपको नहीं करना है, कहीं इन्वेस्टमेंट आपको नहीं करना है। 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ये 7 दिन आपके इस महीने के सर्वश्रेष्ठ दिनों में कहा जा सकता है। इन दिनों के अंदर बहुत से आपके कार्य रुके हुए संपन्न होंगे, फलीभूत होंगे और धन का आगमन होगा, परिवार में उत्सव मनाया जाएगा और अच्छे मित्र और अच्छे जो हैं साथी आपको प्राप्त हो सकते हैं और आप आनंद के साथ में ये 7 दिन आप गुजारेंगे। लेकिन 14, 15, 16 तारीख ये आपके लिए थोड़ी सी चिंतादायक है। किस कारण से चिंता हो सकती है? अकारण ही चिंता होगी। कोई समाचार ऐसा मिल गया कि जिसके कारण से मन जो है खिन्न हो गया, चिंता में पड़ गया, तो ऐसा कुछ हो सकता है। 17, 18 तारीख पढ़ने वालों के लिए बहुत बढ़िया है, इंटरव्यू वालों के लिए बहुत बढ़िया है और आप सभी लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया जाने वाला है। लेकिन ध्यान रहे 19, 20 और 21 तारीख में आपके द्वारा कोई ऐसी हरकत ना हो जाए, ऐसी वाणी या ऐसा व्यवहार ना हो जाए जो किसी के साथ किसी प्रकार का कोई विवाद हो जाए। 22, 23 तारीख आपकी बहुत बढ़िया है।
व्यापार, पढ़ाई, खेती, मजदूरी, हर काम के अंदर आपको जो है ये बढ़िया फल देने वाली होगी। कोई नया व्यापार भी इस समय पर प्रारंभ हो सकता है। लेकिन 24-25 तारीख में आपको थोड़ा सा सावधान रहना होगा, क्योंकि उस समय पर आपका स्वास्थ्य कुछ डगमगा सकता है। इसके बाद 26, 27, 28, 29 और 30 ये पांचों दिन आपके लिए सर्वश्रेष्ठ और श्रेष्ठतम कहे जा सकते हैं। कोई भी कार्य है आपका वो अपूर्ण नहीं रहेगा। जो पहले से चला कार्य है, आ रहा है, वो अब आकर के संपन्न होगा। लेकिन आपको आलस्य को छोड़ करके उस कार्य को जो है पूर्ण करने की तत्परता आपको दिखानी होगी। तो ये जो है आपका महीने भर का निचोड़ है। बाकी जानकारियों के लिए इन नंबरों पर संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के, कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके जो भी आप जानना चाहते हैं वो आप जान करके लाभ उठा सकते हैं। नमस्कार।